आज हम mooli ka paratha बनाएंगे। आपने mooli ka paratha ज़रूर बनाया होगा, लेकिन ये वाला mooli ka paratha एकदम अलग है, एकदम चटपटा बढ़िया पराठा है। तो आप भी इस तरह से mooli ka paratha घर पर बनाकर सब्जी के साथ या फिर चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो पराठे के लिए सबसे पहले हम आटा गूँथेंगे। यहाँ पर हमने दो cup गेहूं का आटा लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़े चम्मच तेल, एक छोटी चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, एक छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब सारे चीज़ों को आटे में अच्छे से मिलाएंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो बनाएंगे। पराठे के लिए हमें मुलायम डो चाहिए, तो मुलायम डो बनाकर हम तैयार कर लेते हैं। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटे को लपेटते जाएंगे ताकि आटा बहुत ज़्यादा गीला न हो। पराठे के लिए हमें टाइट आटा नहीं गूंथना है, थोड़ा मुलायम गूंथेंगे। आटा मुलायम गूंथा रहेगा तो पराठा नरम और बढ़िया बनेगा, वो बेलते समय फटेगा नहीं। इतना नरम आटा हमने गूंथ लिया है। अब इसको हम 10 मिनट के लिए ढक कर रखेंगे, जिससे आटा फूलकर सेट हो जाए। आटे को हम साइड में रखेंगे, तब तक हम मूली के भरावन तैयार करेंगे। यहाँ पर हमने 250 ग्राम मूली लिया है। मूली को हमने पानी से धो लिया है। अब मूली का डंठल काट कर निकाल देते हैं। मूली का जो पत्ता है इसको हम फेंकेंगे नहीं, साइड में रखेंगे। अब मूली को हम कद्दूकस करेंगे। बहुत बारीक कद्दूकस नहीं करेंगे, थोड़ा मोटा कद्दूकस करेंगे। मूली ज़्यादा बारीक रहेगा तो पानी निकलेगा, इसलिए थोड़ा मोटा कद्दूकस करेंगे। मूली को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब इसके पत्ती को काटेंगे, यानी जो मूली का पत्ता है इसको भी काटेंगे। तो मूली के पत्ते का डंठल काट कर निकाल देते हैं और फिर पत्ती को बारीक काट लेते हैं। ये मूली के पत्ता बहुत ही लाभदायक होता है और इसका पराठा भी बहुत अच्छा लगता है। तो मूली के साथ हम पत्ता भी काटेंगे। पूरे मूली का पत्ता हमने काट लिया है। अब इसको हम भूनेंगे। गैस पर हमने पैन रख दिया है। पैन में एक चम्मच तेल डालकर गरम करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब इसमें एक छोटी चम्मच जीरा डालकर चटकाएंगे। इसके बाद दो कटी हुई हरी मिर्च को डालेंगे। जीरा और हरी मिर्च को अच्छे से भून लेते हैं। हरी मिर्च भूनने के बाद अब इसमें हम मूली के पत्ता डालेंगे। इसमें हम मूली का पत्ता डालकर मिला लेते हैं। इसको मिलाने के बाद अब इसी में कद्दूकस किया हुआ मूली डालेंगे। पूरे मूली को डालकर मिला लेते हैं। इसके बाद नमक और मसाला डालेंगे। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच चाट मसाला। सारे मसाले को मूली में अच्छे से मिलाएंगे।
मसाले को मिलाने के बाद अब इसी में एक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर डालने के बाद अब इसको हम दो मिनट तक भून लेते हैं। टमाटर डालने से mooli ka paratha बहुत अच्छा बनता है। इससे जो पराठे का स्वाद है वो बढ़ जाता है। टमाटर मिलाने के बाद अब इसी में भुना हुआ चने के बेसन डालेंगे, क्योंकि मूली और टमाटर में पानी है, बेसन डालने से पानी को सोख लेगा, इससे भरावन सूखा हो जाएगा, गीला नहीं रहेगा। तो दो चम्मच बेसन डालकर इसमें अच्छे से मिलाएंगे। भरावन गीला रहेगा तो पराठा बेलते समय फटेगा, तो इसलिए हम बेसन डाल रहे हैं। बेसन डालने से पानी को सोख लेगा। अब इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डालकर मिलाएंगे। हरा धनिया मिलाने के बाद भरावन तैयार है। अब गैस को बंद करेंगे और भरावन एक प्लेट में निकालेंगे। अब इसको हम साइड में रखेंगे और आटे को देख लेते हैं। यहाँ पर आटा फूलकर सेट हो गया है। अब इसमें से एक बड़े साइज के लोई निकालेंगे। इतने बड़े साइज के एक लोई निकाल लेते हैं। लोई को मसलते हुए चपटा करेंगे। आटा मुलायम है तो सूखे आटे में लपेटेंगे ताकि बेलते समय चिपके ना। अब इसको फैलाते हुए बीच में जगह बनाएंगे तो इस तरह से हाथ से फैलाकर बड़ा कर देते हैं। अब इसमें हम एक चम्मच मूली का भरावन डालेंगे और फिर चारों तरफ से अच्छे से पैक करेंगे। भरावन ज़्यादा नहीं डालेंगे, उतना ही डालेंगे ताकि आसानी से पैक कर सकें। पैक करने के बाद इसको हम चपटा करेंगे। हल्के हाथों से दबाते हुए इसको फैलाएंगे जिससे जो भरावन है चारों तरफ से फैल जाए। अब इसको हम हल्के हाथ से पराठा बेल लेते हैं। बहुत मोटा पराठा नहीं बेलेंगे, थोड़ा पतला पराठा बेलेंगे। पराठा पतला रहेगा तो फूला फूला बनेगा और जल्दी सिकेगा। इस तरह का पराठा हमने बेल लिया है। अब इसको हम सेक कर दिखाते हैं। गैस पर हमने तवा रख दिया है। अब इस पर तेल लगाकर गरम करेंगे। इसके बाद अब पराठे को डालेंगे। फिर मीडियम आंच पर दोनों तरफ से सेक लेते हैं। एक तरफ सिकने के बाद अब इसको हम पलटेंगे, पलट कर तेल लगाएंगे। पराठा हम तेल में सेक रहे हैं, आप चाहें तो घी या बटर लगा सकते हैं या फिर इस तरह से तेल लगाकर सेकें, जो आपको पसंद हो उसी से पराठा बना सकते हैं। तेल को लगाने के बाद अब इसको हम पलटते हुए सेक लेते हैं। दोनों तरफ से चित्ती पड़ जाए तो समझ लीजिए पराठा सिक गया है। तो गैस को मीडियम में रखेंगे और पराठे को अच्छे से सेक लेते हैं।
पराठा हमारा सिक चुका है, अब इसको प्लेट में निकालेंगे। इसी तरह से जो बचा है उसको भी सेकेंगे। वैसे तो मूली का पराठा सेकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, लेकिन ध्यान रखें तेज़ आंच पर न सेकें, मीडियम आंच पर सेकें और बेलते समय पराठा बहुत मोटा न बेलें, पतला बेलेंगे तो जल्दी सिकेगा और पराठा बढ़िया बनेगा। आप देख सकते हैं पराठा किस तरह से फूल रहा है। ये भी पराठा सिक गया है तो इसको निकाल लेते हैं। एक एक करके पूरा पराठा हमने बना लिया है। उतने आटा में हमने पाँच से छः पराठा बनाया है। इसके साथ हमने गोभी आलू की सब्जी बनाया है, तो आप सब्जी के साथ या फिर चटनी के साथ भी खा सकते हैं। इसके अंदर भरावन पूरी तरह से भरा हुआ है। पराठा एकदम गर्म है, तो गर्म पराठा खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो आप भी इस तरह से mooli ka paratha घर पर बनाकर सब्जी के साथ या फिर चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं।